हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? My name is Rohit Gupta, your chemistry mentor, और हमारा चैप्टर चल रहा था carbon and its compound. Lecture number 1, 2, 3 already हम कंप्लीट कर चुके हैं। This is lecture number 4, so please connect होइए और चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। लेक्चर नंबर 4 में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? लेक्चर नंबर 4 में यस, हम लेक्चर नंबर 3 जो हमने पढ़ा है, क्या पढ़ा था हमने लेक्चर नंबर 3 में? हमने पढ़ा था सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के बारे में हमने पढ़ा था। तो ये होगा हमारा लेक्चर नंबर 4 और इसमें हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं एक्सरसाइज। यस, हमने जो लास्ट लेक्चर में पढ़ा है उससे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस को करने वाले हैं। क्यों करने वाले हैं? ताकि इससे आपका प्रैक्टिस हो जाए। जितना अच्छे से अच्छा आप चैप्टर के ऊपर ग्रिप बना पाएंगे उतना ही आप सबके लिए क्या रहेगा बेटा, बेनिफिशियल रहेगा। तो इस चैप्टर को, एक्सरसाइज को स्टार्ट करने से पहले हम सबसे पहले एक बार रिवाइज कर लेते हैं कुछ गोल्डन रूल्स को, कि एल्केन के लिए क्या गोल्डन रूल होता है, एल्कीन के लिए क्या गोल्डन रूल होता है और एल्काइन के लिए क्या गोल्डन रूल होता है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं हम एल्केन के बारे में। If hydrogen atom is two more less than two more than double the number of carbon atom, तो हम उसको क्या कहेंगे? हम उसको कहेंगे एल्केन। सर मतलब क्या है? मतलब हम समझाते हैं आपको, देखिए जरा। आप जानते हैं कि एल्केन का जो जनरल फॉर्मूला होता है वो होता है C N H two N plus two. ये एल्केन का जनरल फॉर्मूला होता है। ध्यान से देखिए आपको क्या बोला गया है, hydrogen atom is two more than, देखो हाइड्रोजन जो एटम है वो टू टाइम्स क्या है, ज्यादा है, दिख रहा है आपको, टू टाइम्स क्या है, ज्यादा है, किससे ज्यादा है, number of double the number of carbon atom. ये जो कार्बन एटम है, एन की जो वैल्यू है उससे टू टाइम्स से टू ज्यादा क्या हो जाएंगे, हाइड्रोजन एटम हो जाएंगे। मतलब, मतलब अगर कार्बन की वैल्यू अगर हम डाल दें, एन बराबर हम डाल दें टू, ध्यान से देखिए एन की वैल्यू अगर हम टू डाल दें तो यहां क्या हो जाएगा, सी टू हो जाएगा। फिर उसके बाद एन की वैल्यू टू डालेंगे तो यहां क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, और प्लस क्या रहेगा बेटा, टू रहेगा। आपको बोला भी क्या है, if hydrogen atom is two more than double the number of carbon atom. हमने कार्बन एटम कितना लिए थे, टू लिए थे, इसके डबल क्या हुए, फोर हुए, इससे ड-, इससे प्लस टू यानी कि ये प्लस टू। क्लियर बात है? यानी कि जितने भी कार्बन एटम हमारे पास प्रेजेंटेड होंगे उसको हमें क्या करना है, डबल करना है, और उसमें प्लस टू अगर आप ऐड कर दो तो वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा एल्केन। क्या मेरी बात समझ में आ गई? क्या बन जाएगा बेटा, वो बन जाएगा एल्केन। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है।
सर एल्कीन के लिए क्या होगा? एल्कीन के लिए क्या होगा? एल्कीन के लिए यहां पर दो ज्यादा नहीं होंगे, एग्जैक्टली इक्वल रहेगा। देखिए, if hydrogen atom is exactly equal to double the number of carbon atom, इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम एल्कीन कहेंगे। और अगर यहां पे लेस टू आ जाए, यानी टू क्या हो जाए, कम, किससे? Double the number of carbon atom से अगर टू कम हो जाए तो उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे alkyne. If hydrogen atom is two less than double the number of carbon atom, तो उसको हम क्या कहेंगे? अल्काइन कहेंगे। यानी दो ज्यादा हाइड्रोजन है, double the number of carbon atom, alkane. ठीक है, बात समझ में आ रही है? Exactly equal the number of double the carbon atom, उसको हम एल्कीन कहेंगे। और अगर हम बोले Carbon एटम के डबल करने से दो कम हो जाएं, उसको हम क्या कहेंगे? एल्काइन कहेंगे। होप सो आपको ये तीन गोल्डन रूल बिल्कुल क्लियर होंगे। यस और नो? चलिए आइए अब बात करते हैं कुछ क्वेश्चंस की। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन हम लेते हैं, give the formula for ethane. Ethane को आपको क्या करना है? फॉर्मूला बताना है। देखिए किसका फॉर्मूला बताना है हमें? हमें बताना है बेटा इथेन का फॉर्मूला। यस और नो? हमें इथेन का फॉर्मूला बताना है। बहुत अच्छी बात है, आगे देखिए, and write the number of covalent bond present in it. ठीक है, अब आपको मैंने क्या बताया था, वर्ड रूट हमने आपको समझाया था। वर्ड रूट में आपको बताया था मैथ यानी एक Carbon, एथ यानी दो Carbon, प्रॉप यानी तीन Carbon, ब्यूट यानी चार Carbon. इस तरीके से हमने आपको सिखाया था। बहुत अच्छी बात है। एथ, अब देखो आपको क्या बोला है यहां पर, देखो एन आ रहा है, ये एन क्या रिप्रेजेंट करता है? ये एन रिप्रेजेंट करता है कि भाई साहब ये क्या है, एक एल्केन है। और एल्केन का जनरल फॉर्मूला आप जानते हो क्या होता है? एल्केन का जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N plus two, ये इसका जनरल फॉर्मूला होता है। एल्केन का जनरल फॉर्मूला ये वाला होता है। अब आपको बोला है क्या, एथ। एथ क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? एथ रिप्रेजेंट कर रहा है सर कि ये एन बराबर क्या है, टू है। नंबर ऑफ Carbon कितने हैं यहां पर, टू। तो आप क्या करेंगे, इस फॉर्मूले में एन की वैल्यू क्या रख देंगे, टू। जब आपने एन की वैल्यू टू रखी तो कितना आया, C two H two into two plus कितना आ गया बेटा, फोर, यानी कि सी टू एच सिक्स इसका क्या हो गया, इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो गया। क्या हो गया इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। आपको क्या बताना है, give the formula for ethane. Ethane का फॉर्मूला क्या हो गया, this is the molecular formula of ethane. ठीक है, and write the number of covalent bond present in it, और उसके अंदर प्रेजेंटेड आपको कोवेलेंट बॉन्ड बताने हैं। तो सबसे पहले आप इसका क्या बनाओ, सबसे पहले आप इसका स्ट्रक्चर बनाओ। स्ट्रक्चर कैसे बनाओगे, देखिए दो Carbon है, दो Carbon बना दिए हमने, इसके बाद आपको बोला है सर ये एन है, क्या है ये? एन। एन के लिए तो सर सिंगल बॉन्ड लगता है, बिल्कुल सही बात है। अब Carbon के वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। Carbon ने अपना एक इलेक्ट्रॉन यहां पर रख दिया, इस Carbon ने भी अपना एक इलेक्ट्रॉन यहां पर रख दिया। अब Carbon के पास बचे कितने? तीन फ्री इलेक्ट्रॉन्स। तो ये तीनों फ्री इलेक्ट्रॉन्स हाइड्रोजन के साथ क्या हो जाएंगे बेटा? कंबाइन हो जाएंगे, ठीक है, इस तरीके से। यस और नो? इस तरीके से ये क्या हो जाएंगे? कंबाइंड हो जाएंगे। और ये जो स्ट्रक्चर बनके तैयार होगा यही इसका क्या है? यही इसका स्ट्रक्चरल डायग्राम है। देखो ये आपने लिखा, ये क्या है? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, और ये क्या है? ये स्ट्रक्चर आपने क्या करा है? रिप्रेजेंट करा है। अब आपसे अगर पूछता है कि बताओ इसके अंदर कितने कोवेलेंट बॉन्ड प्रेजेंटेड हैं, तो देखिए एक कोवेलेंट बॉन्ड तो ये रहा, दूसरा ये रहा, तीसरा ये रहा, चौथा ये रहा, पांचवा this one, six this one, seventh this one. Okay, तो how many covalent bond are presented in the structural formula of ethane? Seven. Seven covalent bond is presented. Write down. Okay, बहुत अच्छी बात है। क्या आपको क्लियर है बेटा पूरा? बहुत अच्छी बात है। अब अपन क्या करेंगे, इसी क्वेश्चन को जो मैंने अभी आपको करके समझाया है इसी को हम रिटर्न फॉर्म में देखेंगे। ध्यान से देखिए कैसे, देखो, चलिए आइए अब इसको समझते हैं कि किस तरीके से होगा। एक क्वेश्चन आपको बताना था कि किस तरीके से हुआ। देखिए अब आगे देखिए क्या हो रहा है। सॉल्यूशन में ध्यान से देखें। Ethane is an alkane. Ethane एक एल्केन है जिसका general formula C N H two N plus two होता है। इसका मतलब इसके अंदर क्या होते हैं? दो Carbon होते हैं। सर कैसे पता चला? एथ से पता चला। ठीक है, अच्छा, बहुत अच्छी बात है। आगे देखिए, ये इसका जनरल फॉर्मूला था, एन की वैल्यू आपने दो रखी, जब एन की वैल्यू टू रखी आपने तो आपका फॉर्मूला कौन सा बना? सी टू एच सिक्स आपका फॉर्मूला बनके तैयार हो गया। डन। तो फॉर्मूला ऑफ इथेन क्या होगा बेटा? सी टू एच सिक्स आपका इथेन का फॉर्मूला हो जाएगा। अच्छा, इसके बाद सर स्ट्रक्चर की बात करते हैं। स्ट्रक्चर कैसे बनेगा? स्ट्रक्चर बनाना अब ये भी सिखाया था आपको, पहले आपको दो Carbon लगाने हैं, क्योंकि एन है यानी एल्केन है तो इनके बीच में आपको क्या लगाना है? सिंगल बॉन्ड आपको लगाना है। The carbon atom will connected by single bond, तभी वो क्या होगा? एल्केन होगा। अब इसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है, out of four valence electron carbon has shared one electron. एक इलेक्ट्रॉन को शेयर किया है Carbon ने दूसरे Carbon एटम के साथ, तो तीन इलेक्ट्रॉन्स इसके क्या हैं? फ्री, और वो किसके साथ कनेक्टेड होंगे? हाइड्रोजन के साथ कनेक्टेड हो जाएंगे। कैसे? इस तरीके से हाइड्रोजन के साथ कनेक्टेड हो जाएंगे। यस और नो? इस तरीके से हाइड्रोजन के साथ ये एटम कनेक्टेड हो जाएंगे और ये स्ट्रक्चर आपका किसका बन जाएगा? ये स्ट्रक्चर आपका इथेन का स्ट्रक्चर बनके रेडी हो जाएगा। तो अगर मैं नंबर ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड की बात करूं कि कितने कोवेलेंट बॉन्ड इथेन में प्रेजेंटेड है, तो यहां पर देखिए कितने कोवेलेंट बॉन्ड प्रेजेंटेड है, ये देखिए ब्लू होते जा रहे हैं। कितने हो गए? Seven. One two three four five six seven. तो आपका यहां पर आंसर क्या आया? सेवन।
समझ में आ गई बात? बहुत अच्छी बात है। आइए और प्रैक्टिस करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ध्यान से देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है give the general formula of alkyne. Alkyne का आपको जनरल फॉर्मूला देना है। एल्काइन का जनरल फॉर्मूला क्या होता है? C N H two N minus two. Alkyne का जनरल फॉर्मूला क्या होता है भाई? C N H two N minus two. ठीक है, ये आपका एल्काइन का फॉर्मूला होता है। इसके बाद आपको ये जो कंपाउंड दे रखे हैं, इस कंपाउंड में आपको ये बताना है कि भाई एल्काइन इनमें से कौन है, कौन इनमें से एल्काइन है। तो ठीक है, पहला वाला क्या है? पहले वाले में आप रखो, जब n बराबर वन रखोगे इसमें तो ये तो आप जानते हो कि ये वाला क्या होता है, ये आपका एल्केन होता है। क्या होता है ये आपका एल्केन होता है। आप इसमें वैल्यू पुटअप करते जाओ, जैसे n की वैल्यू क्या करी आपने, वन पुट करी तो कितना हो गया C one H, one put करा तो जीरो आ गया, यानी ये तो चीज एग्जिस्ट ही नहीं करेगी। यस और नो? अच्छा, बहुत अच्छी बात है। इसके बाद सी टू एच सिक्स की बात करें, n की वैल्यू अब आप इसी फॉर्मूले में क्या रखोगे, n की वैल्यू अब यहां पर आप टू रखो। जब आप टू रखोगे तो यहां सी टू आ जाएगा एच, यहां पे टू टू जा फोर, फोर माइनस टू यानी कितना हो गया टू, यानी सी टू एच टू ये वाला है। देखिए सी टू एच टू यहां पर है आपके पास प्रेजेंटेड, यानी कि ये क्या है भाई, अल्काइन है। क्या है ये? ये अल्काइन है आपके पास। सी टू एच टू आया है, सी टू एच सिक्स ये नहीं है, ये अल्काइन नहीं है। क्या है ये? ये एल्केन है, यानी सी एच फोर भी एक एल्केन है, सी टू एच सिक्स भी क्या है, एक एल्केन है। ठीक है, अब आप नेक्स्ट वाले की तरफ आओ। इसी फॉर्मूले में एल्काइन के जनरल फॉर्मूले में आप n बराबर क्या रखो, थ्री। जब आपने n बराबर थ्री रखा तो देखो सी थ्री, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स माइनस टू कितना हो गया फोर, सी थ्री एच फोर। ठीक है, यस और नो? यानी ये कंपाउंड भी आपका आया है, ये भी क्या है आपका एल्काइन है। क्या है ये? एल्काइन। और यहां पर ध्यान से देखिए, Carbon के जितने एटम आपको दे रखे हैं, दो एटम, दो का डबल करो, टू का एटम का डबल करोगे तो कितना आएगा फोर, उतने ही हाइड्रोजन एटम दे रखे हैं, यानी ये क्या है आपके, ये है सर एल्कीन। यानी सर हमें ये समझ में आया कि सी टू एच फोर तो क्या है एल्कीन, ये दोनों क्या है एल्काइन, और ये क्या है, ये एल्केन है। क्या है ये? एल्केन। हमसे पूछा क्या था? हमसे पूछा था एल्काइन बताओ कि एल्काइन कौन सा होगा, तो क्लियर है एल्काइन कौन सा होगा, एक तो सी टू एच टू आपका एल्काइन होगा और एक सी थ्री एच फोर क्या होगा, सी थ्री एच फोर भी आपका क्या होगा बच्चों, एल्काइन होगा। क्लियर? बहुत अच्छी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे चीजों को और सीखते हैं रिटर्न फॉर्म में। देखिए कैसे होगा, आइए देखो। सबसे पहले देखिए जनरल फॉर्मूला एल्काइन का क्या होता है, C N H two N minus two. ठीक है, अब यहां पे देखो सी एच फोर और सी टू एच सिक्स ये क्या होते हैं, एल्केन होते हैं। ठीक है, जिसका general formula C N H two N plus two होता है। इस फॉर्मूले में आप एन बराबर वन और एन बराबर टू रखोगे तो आपको ये दोनों कंपाउंड मिल जाएंगे। अच्छा, बहुत अच्छी बात है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट, इस कंपाउंड की अगर मैं बात करूं तो ये सी टू एच फोर है जो कि एक एल्कीन है। इसका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N. इसमें आप एन बराबर टू रखोगे तो आपको ये कंपाउंड बनके तैयार हो जाएगा। करके दिखाया था अभी आपको, बहुत अच्छी बात। अब आगे देखिए, इन दोनों की बात करते हैं। ये दोनों आपके क्या हैं? ये दोनों आपके एल्काइन हैं जिसका general formula C N H two N minus two होता है। इस वाले फॉर्मूले में अगर आप एन बराबर टू और एन बराबर थ्री रखो तो आपको ये दोनों कंपाउंड मिल जाएंगे। मतलब क्या सर? मतलब ये कि इस पूरे क्वेश्चन में ये दो ही ऐसे, यानी सी टू एच टू और सी थ्री एच फोर ही ऐसे दो कंपाउंड हैं जो क्या है, एल्काइन है। क्या मेरी बात समझ में आ गई? बहुत अच्छी बात है। तो देखिए C two H two, C three H four यही क्या है, एल्काइन है। डन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Give the general formula of alkene. Alkene का जनरल फॉर्मूला क्या होता है सर? पता है, एल्कीन का जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N. बिल्कुल सही बात है, ये एल्कीन का जनरल फॉर्मूला होता है। आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि इनमें से कौन सा एल्कीन है। तो आप क्या करो, एन की वैल्यू को पुट करो। आप जनरल फॉर्मूले में यानी C N H two N में एन बराबर आप टू रखो, एन बराबर टू रखो, एन बराबर टू रखो, थ्री रखो, थ्री रखो, तो आपको पता चलेगा कि इनमें से कौन, इन कंपाउंड में से कौन आपका क्या है, एल्कीन है। देखिए जरा, देखो कैसे जनरल फॉर्मूला एल्कीन का क्या होता है, C N H two N होता है। ठीक है, अब यहां पर अगर मैं सी टू एच सिक्स की बात करूं, ये एक एल्केन है। क्यों? क्योंकि देखो जब आप एल्केन में C N H two N plus two में एन बराबर टू रखोगे तो एच कितना आएगा, सिक्स आएगा, यानी ये क्या है, एल्केन है। बहुत अच्छी बात। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, अगर मैं सी टू एच टू की बात करता हूं और सी थ्री एच फोर की बात करता हूं, ये दोनों क्या है, ये दोनों एल्काइन है। विश्वास कीजिए ये दोनों क्या है, एल्काइन है। आप C N H two N minus two में आप एन बराबर टू और एन बराबर थ्री रख के देखिए, आपको यही दो कंपाउंड मिलेंगे, यानी आपको समझ में आ जाएगा ये क्या है, ये एल्काइन है। आपको पूछा क्या है, आपको एल्कीन पूछा है, यानी कि एल्कीन में क्या होना चाहिए, एल्कीन में डबल होने चाहिए, एग्जैक्टली डबल होने चाहिए। एन की वैल्यू जो भी आप पुट करो उसका एग्जैक्टली डबल आना चाहिए। डबल कहां आ रहा है, इस जगह आपका क्या आ रहा है, डबल आ रहा है। देखो ध्यान से, यस और नो, ये दोनों क्या हैं, ये दोनों आपके, और यहां पर भी डबल आ रहा है, फोकस करो, यहां पर भी क्या आ रहा है, डबल, यानी कि सी थ्री यहां पर सी थ्री, देखो यहां पर क्या आ रहा है, यहां पर डबल आ रहा है, यहां पर करोगे तो डबल आ रहा है, यानी कि अगर मैं एल्कीन की बात करूं तो सी टू एच फोर और सी थ्री एच सिक्स आपका क्या हो जाएगा, एल्कीन हो जाएगा। क्या मेरी बात समझ में आ रहा है? देखो C two H four, C three H six ये एल्कीन है with general formula C N H two N. Clear है? इसमें एन की वैल्यू आप टू और थ्री रखो तो आपको ये कंपाउंड बनके तैयार हो जाएंगे। क्लियर है? क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं? बहुत अच्छा, प्रैक्टिस करते जाइए। Practice makes the man perfect. जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज्यादा आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। हमारा काम भी यही है कि हम प्रैक्टिस कराते जाएं आपको टॉपिक के साथ साथ। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Give the general formula for alkane. Alkane का जनरल फॉर्मूला क्या होता है? C N H two N plus two, ये आपका जनरल फॉर्मूला होता है। आपको बताना है इनमें से कौन एल्केन है, ठीक है। तो देखो पहला तो देखो सी एच फोर है, दिस इज अ एल्केन, हाँ या ना, दिस इज एल्केन। C three H eight, देखो C three H eight, C three H eight का मतलब अगर मैं एन की वैल्यू थ्री डाल रहा हूं, C N H two N plus two में रख रहा हूं, समझ में आ रहा है? तो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स प्लस टू कितना हो रहा है? Eight. Yes, this is also alkane, this is also alkane. यहां पर बात करें ये एल्केन नहीं है, ये क्या है? ये एल्काइन है मेरे प्यारे बच्चों। क्या है ये? ये एल्काइन है। इसके बाद सी थ्री एच सिक्स की बात करें तो देखो ये एग्जैक्टली डबल है। क्या है ये? एग्जैक्टली डबल है, यानी कि क्या है ये? ये एल्कीन है बच्चों। और यहां पर सी टू एच सिक्स की बात करेंगे तो देखो टू का डबल किया फोर, फोर प्लस टू कितना हो गया सिक्स, यानी ये भी क्या है? एल्केन है। यानी इस क्वेश्चन में मिथेन, एक तो C H four, C three H eight और सी टू एच सिक्स, ये क्या है आपके? ये एल्केन है। देखिए जरा सॉल्यूशन में देखते हैं, जनरल फॉर्मूला एल्केन का क्या होता है? C N H two N plus two होता है। बहुत अच्छा। इसमें देखिए सी एच फोर यानी ये सी थ्री एच एट और सी टू एच सिक्स, ये क्या है? एल्केन है, जिसका general formula C N H two N plus two होता है। एन बराबर आप वन, थ्री और टू को पुट करके देख ले, ये तीनों कंपाउंड आपके बनके तैयार हो जाएंगे। अच्छा, इसके बाद अगर मैं बात करूं इसकी, ये क्या बताया था हमने? एल्काइन है। जनरल फॉर्मूला क्या होता है एल्काइन का? C N H two N minus two. जितनी बार बोलोगे, जितनी बार लिखोगे, उतनी बार क्लियर होता चला जाएगा, ठीक है। ये एल्काइन है जिसका general formula C N H two N minus two होता है। एन की वैल्यू इस फॉर्मूले में रखो, आपको ये कंपाउंड बनके तैयार हो जाएगा, ठीक है। बहुत अच्छी बात है। और ये क्या है? ये आपका एल्कीन है। क्या है? जस्ट डबल है ना बेटा, ये क्या है? एल्कीन है जिसका general formula C N H two N होता है। क्लियर? बहुत अच्छी बात है। तो आपका आंसर क्या आया? C H four, C two H six and C three H eight, ये क्या है? एल्केन है। बहुत अच्छी बात। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। Which of the following compound is saturated. सबसे पहले समझाओ सर सैचुरेटेड क्या होता है, बताया था लेक्चर नंबर थ्री में। सैचुरेटेड का मतलब होता है Carbon और Carbon के बीच में सिंगल बॉन्ड। अगर Carbon Carbon के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है तो वो सैचुरेटेड होता है। अनसैचुरेटेड को हमने दो पार्ट में कैटेगराइज किया था, एक एल्कीन और एक एल्काइन। एल्कीन में Carbon और Carbon के बीच में सर डबल बॉन्ड होता है, और एल्काइन में क्या होता है? Carbon Carbon के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है। तो सर हम सैचुरेटेड की बात कर रहे हैं और सैचुरेटेड में Carbon और Carbon के बीच में क्या होता है? सिंगल बॉन्ड होता है। यस और नो? अगर मान लो Carbon और Carbon नहीं दे रखा, सिर्फ मीथेन ही दे रखा है, तो वहां पर भी क्या दिखेंगे आपको? सिंगल बॉन्ड दिखेंगे, ठीक है। तो यहां पर देखिए आपको सैचुरेटेड बोला गया है, तो पहला सैचुरेटेड का मतलब समझ लें। देखिए सैचुरेटेड क्या होता है? A hydrocarbon in which the carbon atom are connected by only single bond are called a saturated hydrocarbon. यानी सिंगल बॉन्ड से अगर आपका Carbon कनेक्टेड है, कंपाउंड में अगर सिंगल बॉन्ड प्रेजेंटेड है, तो उसको आप क्या कहते हो? उसको आप सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के नाम से जानते हो। अच्छा, मीथेन की बात करें सर, देखिए मीथेन का स्ट्रक्चर क्या होता है कि Carbon सेंटर में होता है, इसके चारों तरफ क्या होते हैं, एक एक हाइड्रोजन प्रेजेंटेड होते हैं। कैसे बेटा? ऐसे, ठीक है। देखिए Carbon के वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन होंगे और चारों इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन एक दूसरे के साथ क्या करेंगे, शेयर करेंगे। अच्छा, बहुत अच्छी बात है। क्या यहां पर हर तरफ सिंगल बॉन्ड है? यस सर, हर जगह यहां पर क्या है, सिंगल बॉन्ड प्रेजेंटेड है। सर इथीन का स्ट्रक्चर तो बताओ। ये देखिए इथीन का स्ट्रक्चर ये वाला होता है। Carbon और Carbon के बीच में क्या है, डबल बॉन्ड, और Carbon ने बाकी अपनी वैलेंसीज किससे पूरी करी, हाइड्रोजन से पूरी करी। यानी आप कह सकते हो Carbon और Carbon के बीच में क्या है, डबल बॉन्ड प्रेजेंटेड है। यहां पर ये स्ट्रक्चर है, यहां पर ये स्ट्रक्चर है। अब आपसे बोला क्या है, इनमें बताओ सैचुरेटेड कौन सा है। तो यहां पर देखिए इस जगह क्या है, इस जगह सभी जगह क्या है, सिंगल बॉन्ड प्रेजेंटेड है। यहां पर क्या है, इस जगह आपके डबल बॉन्ड प्रेजेंटेड है। तो सिंगल बॉन्ड वाला क्या होता है सर, सैचुरेटेड होता है। यानी मेरा आंसर क्या आना चाहिए, मेरा आंसर मीथेन आना चाहिए। कौन सा आना चाहिए मेरा आंसर, मीथेन। यानी मीथेन एक ऐसा कंपाउंड है जो सैचुरेटेड है। क्या है वो, सैचुरेटेड। क्यों सर? क्योंकि Carbon और Carbon के बीच में क्या है, सिंगल बॉन्ड है, या उस कंपाउंड में सिंगल बॉन्ड प्रेजेंटेड हो। बहुत अच्छी बात। आइए देखो CH4 is a saturated hydrocarbon. चलो बढ़िया, अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। Which of the following compound can have a double bond? इनमें से कौन सा ऐसा कंपाउंड है जिसमें क्या है, डबल बॉन्ड प्रेजेंटेड है। डबल बॉन्ड का मतलब क्या सर, एल्कीन। सर एल्कीन का मतलब क्या, जिसमें एन की वैल्यू का जस्ट डबल आपको सामने मिले, किसमें, हाइड्रोजन में। बोलो यस और नो। एन की वैल्यू जो होगी उसका एग्जैक्टली डबल आपको मिल जाए सामने, तो उसमें आपको एल्कीन हो जाएगी, वो उसमें आपको डबल बॉन्ड मिलेगा। जरा चेक करो, यहां पर क्या है, सी थ्री एच एट, यानी Carbon के पास तीन है, थ्री का करो डबल सिक्स, सिक्स प्लस टू करो कितना हो गया, एट। सर ये तो एल्केन है, और एल्केन में क्या होता है, एल्केन में सिंगल बॉन्ड प्रेजेंटेड होता है, बताया था ना आपको। यहां देखो C three H eight H six, C three H six, sir carbon three है, थ्री का डबल करेंगे तो सिक्स। यस सर, मजा आ गया। कैसे सर, इसको डबल करने पर तो हाइड्रोजन क्या आ रहा है, सिक्स आ रहा है। और आपने यही तो बताया था एल्कीन में क्या होता है, एल्कीन में जो एन की वैल्यू होती है उसका डबल कर दो तो वो क्या बन जाता है, हाइड्रोजन बन जाता है। सर मेरे को तो यहां पर करने से पहले ही आंसर पता चल गया।
कि यहां पर इसका आंसर आएगा सर सी थ्री एच सिक्स, यही इसका आंसर आएगा hundred and ten percent sir. जरा देखिए, देखो जरा कैसे आप यहां पर सी थ्री एच एट की बात कर रहे हैं, ये एक एल्केन होता है जिसका general formula C N H two N plus two होता है। एल्केन एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है और जिसके अंदर क्या होते हैं, सिंगल बॉन्ड प्रेजेंटेड होते हैं। जबकि अगर आप ये इसका स्ट्रक्चर है, ध्यान से देखो, सी थ्री एच एट का स्ट्रक्चर, तीन कार्बन सिंगल बॉन्ड बनाया और बाकी ने सबने क्या करा, हाइड्रोजन के साथ अपनी वैलेंसीज पूरी कर ली। अब बात करते हैं किसकी, इसकी बात करें। सी थ्री एच सिक्स क्या होता है, ये एक एल्कीन है जिसका general formula C N H two N होता है। एल्कीन एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है और जिसके अंदर क्या होता है, डबल बॉन्ड। देखो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, अनसैचुरेटेड तो सर ट्रिपल बॉन्ड भी होता है, बिल्कुल सही बात है, होता है, मगर हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं एल्कीन की, ठीक है। तो दिस इज एल्कीन, क्या है ये, एल्कीन है। और देखियो इसका स्ट्रक्चर की बात करें तो इस तरह का हमारा स्ट्रक्चर बन सकता है, ठीक है, डन। आप इस डबल बॉन्ड को कहीं भी लगा सकते हो, जहां पर भी आप डबल बॉन्ड लगाओगे उसके अकॉर्डिंग आपको हाइड्रोजन को क्या करना पड़ेगा, एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि कार्बन मैक्सिमम फोर बॉन्ड बना सकता है, ठीक है, उस हिसाब से आपको देखना पड़ेगा। बहुत अच्छी बात है। आइए, तो C three H six has a double bond, यानी आपका आंसर क्या हुआ, ये वाला आंसर हो गया सी थ्री एच सिक्स। सर इसका नाम क्या होगा बेटा, कार्बन है three, three carbon are presented here, तो दैट इज कॉल्ड प्रॉप, और क्योंकि एल्कीन है इसलिए सर ईन, तो इसका नाम क्या हो गया, प्रोपीन। इसका नाम क्या हो गया, प्रोपीन इसका नाम हो गया। यस और नो? बहुत अच्छा। देखो आगे, a hydrocarbon molecules has three carbon atom, ठीक है भाई, हाइड्रोकार्बन है जिसके पास तीन कार्बन के एटम प्रेजेंटेड है। Write down its molecular formula, आपको क्या करना है, इसके मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बताना है, इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बताना है। अच्छा किस केस में बताना है, अगर वो तीन कार्बन से बनने वाला कंपाउंड एल्केन हो, एल्कीन हो या एल्काइन हो। बोलो यस और नो। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आओ सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं, देखिए कैसे होगा। सबसे पहले हम एल्केन की बात करते हैं, और जब एल्केन की बात करते हैं तो क्या होगा, सी थ्री एच एट, क्योंकि तीन कार्बन है, आपने C N H two N plus two में, क्या बोला मैंने, C N H two N plus two में आपने एन की वैल्यू कितनी डाल दी, थ्री डाल दी। एन की वैल्यू थ्री डालते ही आपको ये फॉर्मूला मिल गया, molecular formula, that is called molecular formula. C three H eight आपको मिल चुका है, बहुत अच्छी बात है। अब क्योंकि थ्री कार्बन है इसके लिए इसका नाम लिखा प्रॉप, और क्योंकि एन है इसलिए नाम लिखा एन, तो इसका नाम क्या पड़ गया, इसका नाम पड़ गया प्रोपेन। यस और नो? सर इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, देखिए जरा। सबसे पहले हमने क्या करा, तीन कार्बन बनाए, और क्योंकि एल्केन है क्योंकि ये क्या है, एक एल्केन है, तो हमने क्या करा, सिंगल बॉन्ड यहां पर लगा दिया। बोलो यस और नो। अब सिंगल बॉन्ड लगाने के बाद हमने हाइड्रोजन के साथ इसकी वैलेंसीज को क्या करा बच्चों, हाइड्रोजन के साथ इसकी वैलेंसीज को हमने पूरा कर दिया। अब ये जो स्ट्रक्चर आपके सामने आया दैट इज कॉल्ड प्रोपेन। क्या कहेंगे इसको हम, प्रोपेन। अब देखो अगला बात करते हैं हम, मान लो हम बात करते हैं एल्कीन की, तो भाई एल्कीन है, तीन Carbon है तो प्रॉप तो आएगा ही सही, मगर एल्कीन है इसलिए क्या आएगा, ईन। तो इसका नाम क्या बन जाएगा, इसका नाम बन जाएगा प्रोपीन। अब आप जानते हो कि जितने Carbon होते हैं उससे जस्ट डबल करते हैं, तो इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, सी थ्री एच सिक्स। बोलो यस और नो। सर इसका स्ट्रक्चर क्या होगा, स्ट्रक्चर बड़ा सिंपल है। सबसे पहले आप क्या करो, सबसे पहले तीन Carbon लगाओ। तीन Carbon में से किसी भी एक दो Carbon के बीच में आप क्या लगा दो, डबल बॉन्ड लगा दो। देखिए लगा दिया। अब इसके बाद Carbon की बाकी वैलेंसीज को आप किसके साथ पूरा कर दो, Carbon की बाकी वैलेंसीज को आप हाइड्रोजन के साथ पूरा कर दो कुछ इस तरीके से। तो आपका जो स्ट्रक्चर बनके तैयार होगा वो स्ट्रक्चर आपका क्या होगा, वो स्ट्रक्चर आपका प्रोपीन का स्ट्रक्चर होगा। ठीक है, आइए अब बात करते हैं नेक्स्ट, एल्काइन भी तो बनाना था, बिल्कुल सही बात है। देखिए एल्काइन है, अब आइन है तो आपको आइन लगाना पड़ेगा, तो प्रॉप आइन। अब इसका फॉर्मूला क्या होगा सर, देखिए फॉर्मूला क्या हुआ, सी थ्री एच फोर। कैसे, ये देखिए आपने बोला कि आपका जो स्ट्रक्चर होता है एल्काइन है, इसका फॉर्मूला होता है C N H two N minus two, यही होता है ना, बिल्कुल सही। Carbon थ्री है तो हमने यहां पे थ्री डाल दिया, एच थ्री टू जा सिक्स, सिक्स माइनस टू यानी कि फोर। ये देखिए सी थ्री एच फोर इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बन चुका है बच्चों। क्या बन चुका है, ये इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बन चुका है, जो अभी हमने करके आपको बता दिया। अब आओ आगे बढ़ते हैं। देखिए अब आगे में क्या है, इसका आंसर हो गया प्रोपाइन, ये इसका क्या हो गया, नाम हो गया भाई। सर इसका स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, बनाना आता है आपको। सबसे पहले आप तीन Carbon लगाओ, कोई भी दो Carbon के बीच में आप ट्रिपल बॉन्ड लगा दो और बाकी वैलेंसीज को आप हाइड्रोजन के साथ क्या कर दो, पूरी कर दो। किस तरीके से, इस तरीके से आपने पूरा कर दिया। देखिए इस Carbon की बात करें, सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ था तो बाकी वैलेंसीज उसने हाइड्रोजन के साथ पूरी करेगा। इस Carbon की बात करें तो ट्रिपल बॉन्ड तो यहां लगा हुआ था और सिंगल बॉन्ड यहां लगा हुआ था, यानी Carbon की चारों वैलेंसीज क्या है पूरी, यहां पर कुछ भी नहीं आएगा। इस जगह आप बात करें, यहां पर ट्रिपल बॉन्ड लगा हुआ था तो Carbon की एक वैलेंसीज कम है तो इसने क्या करा, हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाया। कैसे, इस तरीके से उसने बॉन्ड बनाया। देखिए इसका नाम हो गया प्रोपाइन। क्या मेरी बात समझ में आ गई? ये हमारे कुछ क्वेश्चंस थे जो हमने क्या करे आज डिस्कस करे। आइए अब इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, और जो होगा क्लोज्ड चेन हाइड्रोकार्बन, और इसके साथ साथ हम पढ़ेंगे एल्किल ग्रुप को। ठीक है, एल्किल ग्रुप क्या होते हैं, उनके बारे में भी हम डिटेल में बात करेंगे। मगर आइए पहले बात करते हैं हाइड्रोकार्बन की। और हाइड्रोकार्बन को हमने दो पार्ट में कैटेगराइज किया था, ओपन चेन हाइड्रोकार्बन और क्लोज्ड चेन, जिसको आप रिंग साइक्लिक हाइड्रोकार्बन के नाम से जानते हैं। बोलो यस और नो। ओपन चेन हाइड्रोकार्बन को ऑलरेडी हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। आज हमें बात करनी है क्लोज चेन या रिंग साइक्लिक हाइड्रोकार्बन की। इसको स्टार्ट करते हैं हम एक एग्जाम्पल के थ्रू, और एग्जाम्पल को हम इधर ले जाते हैं और इसके बाद हम बात करते हैं इसके फर्स्ट एग्जाम्पल की। फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए हमने लिया है साइक्लोहेक्सेन। देखो नाम से पता होना चाहिए, क्लोज्ड चेन का मतलब चेन आपकी जहां से स्टार्ट हो रही है वहीं पे चेन आपकी फिनिश भी होगी। यही आपकी रिंग कहलाती है, यही आपकी क्लोज्ड चेन भी कहलाती है। समझ में आ रहा है बच्चों? चलो बहुत अच्छा। सबसे पहले हम साइक्लोहेक्सेन की बात करेंगे। अब हेक्सेन है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है सर छह कार्बन है, बिल्कुल सही बात है। और हेक्सेन है, एन है, इसका मतलब छह कार्बन किससे जुड़े हुए हैं? सिंगल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं। दिख रहे हैं आपको? छह कार्बन किससे जुड़े हुए हैं? सिंगल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं। अगर एक कार्बन की बात करूं, एक कार्बन के पास टोटल फोर वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं। फोर में से टू वैलेंस इलेक्ट्रॉन का यूज इसने कार्बन के साथ बॉन्ड बनाने के लिए कर रखा है। देखिए एक तो ये वाला और एक ये वाला, बचे दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन, उसको वो किससे पूरी करेगा? उसको वो पूरी करेगा हाइड्रोजन से। हर एक कार्बन दो हाइड्रोजन के साथ कनेक्टेड होगा। इसे हम कहेंगे क्या? इसे हम कहेंगे साइक्लोहेक्सेन, जिसका फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच ट्वेल्व। समझ में आ रही है बात? आइए एक और एग्जांपल लेते हैं, और एग्जांपल हम लेंगे बेंजीन का। बेंजीन का फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स। बेंजीन भी एक क्लोज्ड चेन होती है जहां पर अल्टरनेट पोजीशन पे क्या होता है, डबल बॉन्ड प्रेजेंटेड होता है। दोबारा बोल रहा हूं, छह कार्बन से बनने वाली एक क्लोज्ड चेन होती है और अल्टरनेट पोजीशन पे क्या होते हैं, डबल बॉन्ड प्रेजेंटेड होते हैं। आइए बनाते कैसे देखिए। सबसे पहले क्या है, इसका फॉर्मूला सी सिक्स एच सिक्स होता है और हम बात क्लोज चेन की कर रहे हैं तो सबसे पहले हमें कार्बन लेने हैं जो इस तरीके से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए रहेंगे। ठीक है, अब इनमें से क्या करना है, यहां पर हर एक कार्बन की वैलेंसी कितनी है, दो, बनानी है कितनी, चार। तो इसमें से सबसे पहले हमने क्या करा, एक एक हमने क्या करा, हाइड्रोजन को वो दे दिया, एक एक इलेक्ट्रॉन हमने हाइड्रोजन के साथ क्या करा, शेयर कर लिया, कर लिया। अब आप देखिए ये कार्बन जो है वो थ्री बॉन्ड बना रहा है, यानी इसका चौथा इलेक्ट्रॉन क्या है बेटा, इसका चौथा इलेक्ट्रॉन फ्री है। फोकस करो, यहां पर कार्बन कितने बॉन्ड बना रहा है, कार्बन तीन बॉन्ड बना रहा है, यानी कि एक फ्री इलेक्ट्रॉन यहां पर प्रेजेंटेड है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? देखो, since every carbon has only three bond, hence every carbon has one free valence electron. बिल्कुल सही। और वो वैलेंस फ्री इलेक्ट्रॉन कहां है, वो ये रहे। सबके पास एक एक वैलेंस फ्री इलेक्ट्रॉन है।
समझ में आ रहा है? अब ये दोनों फ्री इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, एक दूसरे से कंबाइन करेंगे। देखिए ये वाला इसके साथ कंबाइन करेगा, यहां पे डबल बॉन्ड बनाएगा, ये वाला इसके साथ कंबाइन करेगा, डबल बॉन्ड बनाएगा, ये वाला इसके साथ कंबाइन करेगा, डबल बॉन्ड बनाएगा। यानी कि देखिए किस तरीके से इन दोनों ने कंबाइंड हुआ, यहां डबल बॉन्ड बना, इसके बाद इन दोनों में कंबाइंड हुआ, डबल बॉन्ड बना। अब उसके बाद क्या होगा, ये फ्री इलेक्ट्रॉन और ये फ्री इलेक्ट्रॉन कंबाइंड हो जाएगा और एक क्या करेगा, डबल बॉन्ड बनके तैयार हो जाएगा। ऐसा करने पर Carbon के वैलेंस शेल में अब जो चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, चारों ने बॉन्ड बना लिया है, यानी कि ये क्या हो गया, एक स्टेबल कंपाउंड हो गया। This is the structure of benzene. And what is the formula of benzene? C six H six is the molecular formula of benzene. Benzene का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सी सिक्स एच सिक्स होता है और उसका स्ट्रक्चरल जो डायग्राम होता है वो ये वाला होता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? बहुत अच्छी बात। आइए अब बात करते हैं सबसे फर्स्ट टेन मेंबर्स की बात करते हैं एल्केन फैमिली की। हालांकि मैं आपको बता चुका हूं, मगर एक बार फिर रिवाइज करेंगे। सबसे पहला जो एल्केन फैमिली का मेंबर होगा, सर निकालेंगे कैसे? वही general formula C N H two N plus two, N की वैल्यू आप वन टू थ्री फोर फाइव रखते चले जाओ, आपको एल्केन की फैमिली के मेंबर्स मिलते चले जाएंगे। जैसे अगर मैंने general formula C N H two N plus two में एन बराबर वन रखा तो मेरे सामने एक कंपाउंड आया सी एच फोर, जिसका नाम होता है मीथेन। एन बराबर टू रखा तो मेरे सामने सी टू एच सिक्स आया, जिसका फॉर्मूला, जिसका जो नाम होता है वो होता है, नेम होता है सी, अ, इथेन। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट मैंने थ्री रखा तो इसका नाम होता है propane. C four H ten, what is the name of C four H ten? That is called butane, क्योंकि हम एल्केन सीरीज की बात कर रहे हैं ना, तो चार Carbon है, there are four carbon, hence we can use but, and this is alkane, hence we are using suffix ane, that is called butane. अगर हम पांच Carbon को यूज करते हैं तो, तो पांच Carbon को यूज करेंगे तो इसका फॉर्मूला बनेगा सी फाइव एच ट्वेल्व, ठीक है, और नाम हो जाएगा पेंटेन। देखिए किस तरीके से, इस तरीके से। आइए अब बात करते हैं सिक्स Carbon की, that is called hexane, seven carbon heptane, eight carbon octane, nine carbon nonane, ten carbon that is called decane. ठीक है, कैसे बन रहे हैं? जनरल फॉर्मूला में आप n equal to one two three four put करते जाओ, ये आपके मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकल जाएंगे और उसके अकॉर्डिंग आपके नेम्स यहां पर आ जाएंगे। बहुत अच्छी बात है। आइए अब बात करते हैं, मान लीजिए कि मैं एक बात करता हूं जैसे एल्केन फैमिली के फर्स्ट फोर मेंबर्स, ठीक है, मैंने लेट अस सपोज यहां पर कंसीडर किया, जिसका general formula C N H two N होता है, क्योंकि एल्केन है तो general formula C N H two N plus two होगा। अच्छा, कंपाउंड के नाम क्या होते हैं? फर्स्ट फोर मेंबर्स बोला है, that is called methane, ethane, propane और ब्यूटेन। बहुत अच्छी बात है। अब देखिए इसके बाद क्या हुआ, ये अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, मान लीजिए इनके स्ट्रक्चर की बात करें, मान लीजिए हम मीथेन के स्ट्रक्चर की बात करें तो ध्यान से देखिए, मान लीजिए ये हमने एक मीथेन का स्ट्रक्चर बनाया, ठीक है। अब स्ट्रक्चर में मान लो एक हाइड्रोजन को हमने हटा दिया, कोई भी एक हाइड्रोजन को हमने हटा दिया तो अब ये क्या हो गया, ये अनस्टेबल कंपाउंड हो गया। क्यों? क्योंकि Carbon के वैलेंस शेल में तो चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, तीन हाइड्रोजन से कनेक्टेड है, यानी एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन उसका क्या है, फ्री है। एक इलेक्ट्रॉन फ्री हो गया, यानी हमारे पास क्या बचा है, free valence electron, valence band, और ये बैंड है और सी एच थ्री। इस तरह का हमारा एक ग्रुप बन गया। इस तरह का हमारा क्या बन गया, ग्रुप। बहुत अच्छी बात है। अच्छा, on removal of one hydrogen atom from alkane, अगर मैं एल्केन से एक हाइड्रोजन एटम को हटा दूं तो हमारे पास जो ग्रुप बनेगा उसको हम कहेंगे एल्काइल ग्रुप। क्या कहेंगे बच्चों उसको हम? उसको हम कहेंगे एल्काइल ग्रुप। देखो मीथेन में से एक हाइड्रोजन हटा मिथाइल, इथेन में से एक हाइड्रोजन हटा इथाइल, प्रोपेन में से एक हाइड्रोजन हटा प्रोपाइल, ब्यूटेन में से एक हाइड्रोजन हटा ब्यूटाइल, आइल लग जाता है, यानी एक एल्काइल ग्रुप वो बनके तैयार हो जाता है। ठीक है, तो सी एच फोर मीथेन है मगर सी एच थ्री क्या है, एक मिथाइल ग्रुप। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? बहुत अच्छा। अब मान लो कि अगर मैं इनके स्ट्रक्चर की बात करूं, what is the similarity the structure of four ethane. अगर मैं इथेन की बात करूं तो देखो ये इथेन का स्ट्रक्चर होता है, बिल्कुल सही बात है सर, ये सी टू एच सिक्स है, यानी दैट इज कॉल्ड इथेन। अब इसमें से हमने क्या करा, एक हाइड्रोजन यहां से रिमूव कर दिया। रिमूव करते ही ये जो ग्रुप बना इसको हमने बोला इथाइल। क्या बोला इसको? इथाइल। अब ये इथेन नहीं रहा, अब ये इथेन नहीं रहा, बल्कि ये क्या बन चुका है, ये इथाइल बन चुका है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ये इथाइल बन चुका है। बहुत अच्छा। अब देखिए आगे बात करते हैं। अब देखिए ये एल्केन की सीरीज आपने देखी थी जिसमें आप मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन आप बोल रहे थे। अब क्योंकि मैंने अभी अभी आपको एल्काइल ग्रुप बताया है, जैसे मीथेन में से एक हाइड्रोजन हट गया तो मिथाइल, इथेन में से एक हाइड्रोजन हट गया तो इथाइल, यस और नो। एक हाइड्रोजन को आपको क्या करना है, रिमूव। अब मेरा क्वेश्चन है कि सर ये एल्काइल ग्रुप आपने बता दिए कि इसमें से एक हाइड्रोजन रिमूव हुआ, सी एच थ्री बच गया, सी टू एच सिक्स में से एक हाइड्रोजन कम हुआ, सी टू एच फाइव बच गया। ये आपका मिथाइल कहलाएगा, ये इथाइल कहलाएगा, ये प्रोपाइल कहलाएगा और ये ब्यूटाइल कहलाएगा। मगर सर एक बात तो बताओ कि ये जो एल्काइल ग्रुप है इनके जनरल फॉर्मूला क्या होगा? What is the formula of this alkyl group? तो सिंपल है, आपने एल्केन देखा, एल्केन का general formula C N H two N plus two था, यस और नो, यही था। अब आपने क्या करा, इसमें से एक हाइड्रोजन को तो रिमूव कर रहे हो आप, यानी कि जो टू एन प्लस टू था इसमें से एक हाइड्रोजन को हम रिमूव कर देंगे, यानी कि प्लस टू की जगह प्लस वन अगर हम कर देंगे तो वो हमारा एल्काइल का जनरल फॉर्मूला बन जाएगा। यानी हमारा एल्काइल का जनरल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एल्काइल का जनरल फॉर्मूला हो जाएगा C N H two N plus one. देखिए इस तरीके से आपका ये कंपाउंड, ये फॉर्मूला बनके तैयार हो जाएगा। बहुत अच्छी बात है। देखिए आर क्या है, आर है आपका एल्काइल ग्रुप। क्या है बेटा, आर आपका एल्काइल ग्रुप होता है। क्लियर, बहुत अच्छी बात है। अब आगे देखिए, ये सारे आपके क्या है, alkyl group, methyl, ethyl, propyl, butyl. मान लीजिए इनमें से हम क्या करते हैं, मिथाइल ग्रुप को चूज करते हैं, ठीक है। मिथाइल ग्रुप को हम उठा के लाते हैं यहां पर, देखिए ये आपका मिथाइल ग्रुप इस जगह आ चुका है। अब आप देखिए Carbon के वैलेंस शेल में 4 इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसमें से तीन तो 3 इलेक्ट्रॉन्स तो उसने हाइड्रोजन के साथ बॉन्डिंग बनाने में पार्टिसिपेशन करा लिया और एक इलेक्ट्रॉन आपका फ्री है। अब एक इलेक्ट्रॉन फ्री की वजह से ये क्या है बेटा, अनस्टेबल है। अब हम क्या करते हैं, इसको स्टेबल करने के लिए हम यहां पर क्या करते हैं, कहीं से उड़ाते हुए एक OH को लेके आते हैं और उसके साथ क्या करते हैं, कनेक्टेड कर देते हैं। ये देखिए इस तरीके से यहां पर ये OH आया और ये इससे क्या हो गया, कनेक्ट हो गया। अब Carbon के वैलेंस शेल में 4 इलेक्ट्रॉन्स थे, यहां पे 1 2 3 4, ऑब्वियसली बात है। अब ये क्या बन गया, स्टेबल कंपाउंड बन गया। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ये जो OH ग्रुप है इसको बोला जाता है अल्कोहल। क्या बोला जाता है इसको, अल्कोहल बोला जाता है। समझ में आ रहा है। अब यहां पर आपने मिथाइल से आपने OH को कनेक्ट किया है। अब अल्कोहल है तो इसका सफिक्स क्या लगता है, ऑल। तो इसका ना, इसका पूरा नाम क्या होगा, इसका नाम होगा मिथाइल अल्कोहल। क्या नाम इसका हो गया, मिथाइल ग्रुप था ये, अल्कोहल लग गया, इसका नाम हो गया मिथाइल अल्कोहल। समझ में आ रही है बात, बहुत अच्छी बात है। अब ये देखिए, ये तो आपका एल्काइल ग्रुप है पूरा, ठीक है, और इसको आप कैसे लिख सकते हो, ये पूरा तो आर रिप्रेजेंट कर रहे थे हम, और यहां पर OH कनेक्ट किया है, इसका नाम क्या हो सकता है, ROH। हम इस तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, हम इस तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और हम इस तरीके से भी इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। बहुत अच्छा। अब यहां पर देखिए इसका नाम क्या हुआ, इसका नाम हुआ मिथाइल एल्कोहल। क्या इसका नाम हुआ, मिथाइल एल्कोहल। इसी तरीके से अगर मैं और भी कंपाउंड को बनाना चाहूं तो बना सकता हूं। जैसे अगर मैं सी टू एच फाइव में OH लगा दूं, जैसे सी टू एच सिक्स था इथेन, इथेन में से एक हाइड्रोजन मैंने हटा दिया तो सी टू एच फाइव बचा। अब सी टू एच फाइव के साथ अगर OH कनेक्ट कर दूंगा तो वो इथाइल एल्कोहल बन जाएगा। अगर मैं प्रोपाइल में अगर मैं OH जोड़ दूं तो इसको हम क्या कहेंगे, प्रोपाइल एल्कोहल कहेंगे। ब्यूटाइल में अगर OH जोड़ दूं तो इसको हम ब्यूटाइल एल्कोहल के नाम से जानेंगे। ठीक है, आइए थोड़ा सा और समझते हैं। मान लीजिए कि वापस मैं क्या करता हूं, मिथाइल ग्रुप को कनेक्ट कर लेता हूं। देखिए ले लिया, वापस अनस्टेबल है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस फ्री वैलेंसी की जगह हम क्या करेंगे, क्लोरीन ग्रुप को उड़ाते हुए लाएंगे। ये देखिए आ गया। अब इसमें देखिए ये ग्रुप आपका क्या है, आर, और आगे क्या कनेक्टेड है, सीएल। ठीक है, आर कनेक्टेड है, सीएल। आर क्या था, एल्काइल ग्रुप। इसका नाम क्या होगा, इसका नाम होगा मिथाइल क्लोराइड। क्या नाम होगा इसका, मिथाइल क्लोराइड। भाई ये ग्रुप तो आर यानी मिथाइल है और सीएल यानी क्लोराइड है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा मिथाइल क्लोराइड। इससे बनने वाले और कंपाउंड भी देख सकते हैं हम, जैसे इथाइल क्लोराइड, प्रोपाइल क्लोराइड और ब्यूटाइल क्लोराइड। इस तरीके से आप इनके नाम लिख सकते हो। अभी हम बिल्कुल बेसिक लेवल पे आपको पढ़ा रहे हैं, ताकि धीरे धीरे आपका कॉन्फिडेंस क्या हो जाए, बूस्ट होता चला जाए। ठीक है, बात समझ में आ रही है बच्चों? So hope so this lecture is beneficial for you. काफी कुछ हमने यहां पर डिस्कस किया है। एनसीईआरटी की प्रॉब्लम्स जरूर सॉल्व करें और पढ़ते रहिए। Thank.